ओम शान्ति आज हम शरीर के स्वास्थ के लिए एक विशेश मेडिटेशन करेंगे इस मेडिटेशन कोमेंटरी में हम परमात्मा द्वारा शक्तिशाली हीलिंग किरने लेकर अपने शरीर को देंगे और विशेश जिस शरीर के अंग में कोई बीमारी या दर्द है वह किरने हम एक लेजर बीम की तरह उस अंग को देंगे परमात्मा सुप्रीम सर्जन है वे वैद्यों के वैद्य है जैसे कोई डॉक्टर ओपरेशन करते समय लेजर की किरनों से वह शरीर के अंग को ठीक करते है वैसे ही हम यह परमात्म किरने पुरे शरीर को देंगे और विशेश जिस अंग में बीमारी या व्यादी है उस पे हम यह किरने फोकस करेंगे यह मेडिटेशन करते समय हम तीन संकल्पों का प्रयोग करेंगे यह तीन संकल्प हैं मैं मास्टर सर्वशक्ती मान हूँ मैं संपूर्ण स्वस्थ हूँ और मैं बहुत सुखी हूँ इनी संकल्पों को यूज कर जब ही हम पानी पिये इन संकल्पों को यूज कर हम वह पानी को चार्ज करके पियेंगे हमारे शरीर में लगबक 78% वाटर है पानी यह संकल तुरंद कैच करते हैं और वह चार्ज किया हुआ पानी जब हम पीते हैं उसका प्रभाव हमारे पूरे शरीर में होता है हमें इस मेडिटेशन का प्रयोग दिन में 2-3 बार 21 दिन करना है साथ ही दिनों में हमें इसके अच्छे रिजल्ट्स दिखने लगेंगे तो यह मेडिटेशन चलिए स्टार्ट करते हैं चारो तरफ के सर्वसंकल्पो को समेट कर एकागर करेंगे मस्तक के बीच मैं आत्मा जोती स्वरूप एक चमकता सितारा मैं आत्मा मास्टर सर्वशक्ति मान हूँ संपूर्ण स्वस्थ हूँ मैं बहुत सुखी हूँ अभी हम सिर के ऊपर विज्वलाइज करेंगे परम्पिता परमात्मा शिव बाबा एक पॉइंट ओफ लाइट परम्पिता परमात्मा शिव बाबा शर्वशक्तिवान सुप्रीम सर्जन अनुभव करेंगे उनसे हीलिंग किरने निकल कर मुझा आत्मा में समा रही है जैसे लेजर बीम एक टॉर्च की लाइट निकल कर फ्लो होती है वैसे ही यह किरने मुझा आत्मा पर पड़ रही है और मैं आत्मा पूरी तरह शक्तिशाली महसूस कर रही हूँ अभी हम फील करेंगे यह परमात्म प्रकाश हमारे पूरे शरीर में फैल रहा है उपर ब्रेन से लेके नीचे पैरों तक यह प्रकाश फैल चुका है जैसे हमारा पूरा शरीर इन परमात्म प्रकाश से जगमगा उठा है मानो यह शरीर दिखाई ही नहीं दे रहा है पूरे प्रकाश का शरीर जगमगा रहा है मैं आत्मा अपने इस प्रकाश के शरीर में परमात्म किरने मुझा आत्मा पे पड़ रही है और पूरे शरीर में फैल चुकी है प्रकाश का थाओ प्रकाश किरने वका शरी नहीं पास्द के शरी डाज़ प्रगए छाह से जग sudah है जितना हम अपने शरीर को परमात्म किर्णों की सकाश देंगे उतना ही हमारे शरीर के सभी कश्ट बीमारियां नश्ट हो जाएंगी हमारी आयू बढ़ेगी हमारा जीवन पुरी तरह से स्वस्थ और सुखी बनेगा परमात्म किर्णे मुझा आत्मा पे पड़ रही है और पूरे शरीर में फैल चुकी है इसी स्थिती में दो मिनिट एक आग्र रहे प्रौब पर जचाओ किर्स्कों में दो भूस्थ ऑप्राओ क्यों मतिश्ट गिए प्रणी क्यों में प्रुट कुकी अजू के अजिए एक प्रूरा जो जूस्थ आत्मा कि पूस्थ नूस्थ प्राइभ नूबाश् वात्मा किर्ण झाल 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 अभी हम फोकस करेंगे उस शरीर के अंग को जहाँ कोई बीमारी है या हमें दर्द होता है फील करेंगे यह परमात्म किरने मुझ आत्मा में समा कर और मुझ आत्मा से वह प्रकाश वह शरीर के अंग को मिल रहा है जैसे एक लेजर बीम टॉर्च की किरने उस अंग पर पड़ रही है उसी अंग पे फोकस करें फील करेंगे वह अंग पूरी तरह परमात्म प्रकाश से भर चुका है और जो भी नेगेटिविटी है बीमारी या रोग है वह धीरे धीरे नश्ट हो रहे है और पूरी तरह वह अंग बेदाग बन जगमगा रहा है इसी स्थिती में दो मिनिट एक आगर रहे इसी स्थिती में पूरी तरह रहे है इसी स्थिती में पूरी तरह रहे है झाल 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 अभी अपने मस्तक के बीच आत्मा पे एकाग्र करेंगे और संकल्प करेंगे मैं मास्टर सर्वशक्ती मान हूँ, सम्पूर्ण स्वस्थ हूँ, मैं बहुत सुखी हूँ, मैं मास्टर सर्वशक्ती मान हूँ, मैं सम्पूर्ण स्वस्थ हूँ, मैं विज्वलाइस करें, मेरा शरीर पूरी तरह से स्वस्थ है, निरोगी है, मैं सम्पूर्ण स्वस्थ हूँ, मैं बहुत सुखी हूँ, विज्वलाइस करेंगे, जीवन में हम बहुत सुखी है, तन, मन और धन से भरपूर है, भगवान अपने बच्चों को सदातन से, धन से और मन से सहज रखेगा, यह परमात्मा बाप की गैरंटी है, ओम शांती